दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग यूट्यूब पर कुछ ऐसे वीडियो देखे होंगे जहां पर उन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ इस तरीके से disclaimer लिखा होता है और उसके नीचे कुछ वर्ड लिखे होते हैं। तो इस disclaimer का मतलब क्या होता है और लोग इसे क्यों यूज करते हैं, अगर आप भी इसे यूज करना चाहते हैं तो आप इसे कैसे लिख सकते हैं, आज मैं पूरा डिटेल्स में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को एक भी स्टेप स्किप नहीं करना, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ऐसे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। हमारा फर्स्ट स्टेप है व्हेन आई यूज disclaimer. तो दोस्तों, आपको disclaimer कब यूज करना चाहिए और क्यों यूज करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी दूसरे का कॉपीराइट मटेरियल अपने वीडियो में यूज करना चाहते हैं, वो चाहे ऑडियो हो या फिर वीडियो हो या फिर फोटो हो, मतलब कुछ भी हो, अगर वो कॉपीराइट मटेरियल है और आप अपने वीडियो में यूज करना चाहते हैं इस पर्पज़ से कि आप अपनी उस वीडियो से किसी दूसरे को एजुकेट कर रहे हो या फिर इंटरटेन कर रहे हो, तो आपको अपनी वीडियो में copyright disclaimer को ज़रूर यूज करना चाहिए। इससे क्या होता है कि आपके वीडियो पर कॉपीराइट आने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं और आप कॉपीराइट से बच जाते हैं। अब ऐसा नहीं कि एज it is किसी दूसरे की वीडियो डाउनलोड करके अपने वीडियो पे अपलोड कर दो और इसके बाद में disclaimer का यूज कर दो तो आपके वीडियो पे कॉपीराइट नहीं आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, कुछ पार्ट होते हैं जो आप अपनी वीडियो में अगर यूज करते हैं तो वो बंदा अगर आपकी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक देने के लिए जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में देखेगा तो वहाँ पर उसको disclaimer दिखाई देगा, तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ, ये बंदे ने किसी पर्पस से इस वीडियो को यूज किया है। तो वहां पर बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि आपकी वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक आएगा। तो अगर आप अपने वीडियो में किसी दूसरे का पार्ट यूज करते हैं तो आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर disclaimer को यूज करें ताकि आप कॉपीराइट स्ट्राइक से बच सकें। Step number two, how to use. दोस्तों, आप इसे यूज कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, मैंने अपने फ़ोन में गूगल को ओपन कर लिया है और यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ यूट्यूब disclaimer. तो दोस्तों यहाँ पर मैं सिंपल सा सर्च कर लेता हूँ यूट्यूब disclaimer और इसके बाद में मैं सर्च के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सर्च करूँगा तो दोस्तों आपको नीचे की तरफ चले आना है और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके सामने सपोर्ट गूगल डॉट कॉम की एक वेबसाइट आ गई है। सिंपल सा आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ पर आपको दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने पूरी की पूरी disclaimer लिखकर आ गई है। अब दोस्तों आपको इसे यूज कैसे करना है, तो सिंपल सा आपको क्या करना है कि टोटल एज it is इसको कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको पूरी तरीके से यहाँ पर कॉपी कर लिया है। अब इसके बाद में आपको इसे कैसे यूज़ करना है, तो उसके लिए दोस्तों मैं अपने फ़ोन में वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ।
ओपन करने के बाद तो यहाँ पर मैं अपने किसी भी वीडियो को एडिट वाले सेक्शन में ले आता हूँ और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पहले से ही disclaimer का एक हेडलाइन दे दिया था। अब आपको क्या करना है कि जो आपने वहाँ पर कॉपी किया था वहाँ पर आपको सिंपल सा उसको पेस्ट कर देना है। तो मैं दोस्तों सिंपल सा यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। जैसे मैं दोस्तों पेस्ट करूँगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके सामने ये पूरा disclaimer लिख कर आ गया है और आप इस तरीके से अपने disclaimer को लिख सकते हैं बहुत ही आसानी से। और इसके बाद में आपको यहाँ पे सेव वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सेव करेंगे तो दोस्तों आपका जो disclaimer है वो सेव हो जाएगा। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक कर देना, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना कि ये वीडियो कैसी लगी और अगले किस टॉपिक पर चाहिए। और अगर आप ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय बाय।